कौन उड़ा रहा है दिल्ली के लोगों की खून पसीने की कमाई? दिल्ली के गवर्नर ने नहीं किया पास केजरीवाल सरकार का बजट। क्या दिल्ली के बजट को लेकर केंद्र और राज्य सरकार में है अनबन? दिल्ली में सियासी भूचाल खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। कभी केजरीवाल प्रधानमंत्री मोदी को गवार कह देते हैं तो कभी पूरे दिल्ली में मोदी विरोधी आपत्तिजनक पोस्टर मिलते हैं। कभी केजरीवाल अपने आप को मोदी का छोटा भाई बता देते हैं। इस सारे मामले को हम आपको बताएँ, उससे पहले एक बड़ी खबर हम आपको बताना चाहते हैं। पिछले कल यानी 21 तारीख की रात को दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल में 6.6 मापी गई है। इस भूकंप का केंद्र अफगानिस्तान का हिंदुकुश क्षेत्र था, जिसके चलते अभी तक अफगानिस्तान में तीन और पाकिस्तान में नौ लोगों की मौत हो गई है और 500 से ज्यादा लोग घायल भी हो गए हैं। लोगों का कहना है कि इस भूकंप के झटके उन्हें लगभग दो मिनट तक महसूस हुए, जिसके चलते दिल्ली में भी काफी लोग सड़कों पर आ गए थे। अब बात करते हैं दिल्ली के सियासी भूचाल पर। जैसे जैसे 2024 के लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे पूरे देश में मोदी विरोधी तत्वों की फसल उगती जा रही है। केजरीवाल का मोदी को गवार कहना और भारत के लोकतंत्र पर सवाल उठाना सारा 2024 से जुड़ा हुआ है। अब बीते मंगलवार की ही बात है कि दिल्ली की सरकार को विधानसभा में अपना बजट पेश करना था और हर साल की तरह बजट पेश करने से पहले दिल्ली सरकार को अपना बजट पहले गवर्नर और केंद्र से अप्रूव करवाना था। मगर केजरीवाल के इस बजट पर दिल्ली के गवर्नर ने कुछ सवाल उठाए, जिसके जवाब दिए बगैर दिल्ली का बजट विधानसभा में पेश नहीं किया जा सकता था। केंद्र ने केजरीवाल सरकार से उपराज्यपाल द्वारा बताई गई चिंताओं को दूर करने के बाद बजट फिर से भेजने को कहा था। अब प्रोटोकॉल के तहत केजरीवाल सरकार को उपराज्यपाल की मानते हुए बजट में तब्दीलियां करनी थी, लेकिन अपना काम छोड़कर केजरीवाल और आप पार्टी ने मोदी को घेरते हुए कहा कि bjp पार्टी हमेशा परेशान करने के लिए दिल्ली के कार्यों में बाधा डाल रही है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि गवर्नर ने दिल्ली के बजट पर क्या चिंता जताई थी, तो हम आपको बता दें कि गृह मंत्रालय ने बजट के बुनियादी ढांचे और विज्ञापनों के लिए किए गए बजट आवंटनों पर आपत्ति जताई थी। वहीं दिल्ली सरकार के स्पष्टीकरण के बाद मंगलवार शाम को केंद्र ने दिल्ली सरकार को विधानसभा में बजट पेश करने की अनुमति दे दी। सूत्रों की माने तो केजरीवाल सरकार को विज्ञापनों के लिए ज्यादा बजट चाहिए था, वहीं इंफ्रास्ट्रक्चर और राज्य के अन्य विकास के कामों के लिए कम बजट आवंटित किया हुआ था। इस वजह से केंद्र ने दिल्ली सरकार से सवाल पूछा था। इन सभी आरोपों से इनकार करते हुए वित्त मंत्री कैलाश गहलोत ने कहा कि 78,800 करोड़ रुपए के बजट में 22,000 करोड़ रुपए बुनियादी ढांचे के लिए हैं और 550 करोड़ रुपए विज्ञापनों पर खर्च करने के लिए रखे गए हैं। बीते कल विधानसभा में बोलते हुए अरविंद केजरीवाल ने केंद्र के सवालों को असंवैधानिक और निराधार बताया। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने दावा किया कि बजट को बिना किसी बदलाव के आज मंजूरी दी गई है। एडवर्टाइजमेंट के लिए सरकारी धन के दुरुपयोग का मुद्दा bjp 2015 से ही लगातार उठा रही है।
2021 में केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने भी आप पार्टी पर कटाक्ष करते हुए कहा था कि देश में दो राजनीतिक संस्कृतियां हैं, एक चुपचाप काम करते हैं पर बोलते नहीं हैं और दूसरे हैं काम करे या ना करे लेकिन विज्ञापन जरूर करते हैं। पिछले साल दिसंबर में लेफ्टिनेंट गवर्नर वीके सक्सेना ने आदेश दिया था कि आप सरकार को विज्ञापनों पर अवैध रूप से खर्च किए गए एक करोड़ रुपए वापस भरने होंगे। उस वक्त सूचना एवं प्रसार निदेशालय द्वारा जारी किया गया वसूली नोटिस काफी चर्चा का विषय बना था। ऐसे में आपका क्या मानना है, क्या मोदी सरकार जानबूझकर दिल्ली की सरकार को परेशान कर रही है या 550 करोड़ रुपए जो आम जनता की खून पसीने की कमाई है उसे दिल्ली सरकार गलत जगह खर्च कर रही है? हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Bureau report, UPN TV.